नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का गायत्री ज्योतिष केंद्र में। हमेशा ही आप लोगों के लिए ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी के एपिसोड हम समय समय पर प्रसारित करते रहते हैं। आज भी हम आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। जानकारी है मंगल और हमारा स्वास्थ्य। यह मंगल शुभ स्थिति में हो तो अस्वस्थता नहीं होती, लेकिन मंगल जब जब गोचरवश निर्बल होता है तो शरीर में पित्त विकार, जलना, गिरना, गुप्त रोग, सिरशूल, सूखा रोग, रक्त विकार, उदर विकार, फेफड़े, फुंसी, हड्डी का टूटना, बवासीर, खुजली, अनियमित दुर्लभता, अल्सर, टाइफाइड आदि हो सकते हैं। इसलिए अधिक खान पान, गर्मी एवं असंतुलित आहार के सेवन से बचना चाहिए। प्राणायाम करना चाहिए। विटामिन सी और प्रोटीन युक्त खाद्य पदार्थ, हरी सब्जी व शीतल वस्तु का सेवन करना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मंगल ग्रह से जुड़ी हुई हमारे स्वास्थ्य से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको बताते हैं। मंगल को ग्रहों का सेनापति माना जाता है। यह शरीर की रक्षा करता है और रक्त, मानसिक स्थिति, त्वचा के रोग और ज्वर को नियंत्रित करता है। वैदिक ज्योतिष के मुताबिक मंगल ग्रह का संबंध रक्त से है। कुंडली में मंगल के अशुभ होने पर व्यक्ति को खून से जुड़ी बीमारी हो सकती है। महिलाओं के स्वास्थ्य पर मंगल का सबसे ज़्यादा असर होता है। महिलाओं की बीमारियां बहुत ज़्यादा भावनाओं पर भी निर्भर करती है। मंगल की शुभ स्थिति से व्यक्ति को करियर में सफलता मिलती है और ऊर्जा, आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होती है। वहीं मंगल के कमजोर होने पर व्यक्ति के जीवन में कई उतार चढ़ाव होते हैं। मंगल दोष से निजात पाने के लिए कुछ महत्वपूर्ण बातें। मंगलवार के दिन लाल रंग की चीज़ें जैसे मसूर दाल, लाल मिर्च, लाल रंग की मिठाई, लाल रंग का वस्त्र आदि दान करें। हर मंगलवार के दिन स्नान ध्यान के बाद हनुमान जी की पूजा करें। मांगलिक जातक मंगलवार के दिन बाग या गार्डन में अशोक के पेड़ लगाएं। जानकारी पसंद आए तो ज़रूर आगे बढ़ाकर वीडियो को लाइक शेयर करें। पहली बार देख रहे लोगों से निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं। हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ने के लिए नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें और इसी जानकारी को विस्तृत रूप से पढ़ने के लिए नीचे दिए गए वेबसाइट लिंक पर क्लिक करें। तो मिलेंगे ऐसी ही किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।